आत्मा ज्ञान स्वरूप है, ज्ञान से तादात्मय है, ज्ञान आत्मा को जानते ही है, जानता ही है, तो फिर आत्मा को जानो ऐसा क्यों कहा जाता है? तो वो जानने में तो आ रहा है सबको अपनी ज्ञान की पर्याय में, लेकिन जानता नहीं है। जैसे दर्पण में मुख तो दिख रहा है, लेकिन वो दर्पण में देखता नहीं है तो अपना मुख दिखाई नहीं दे रहा है। ऐसे जब तक वो अपने ज्ञान में अपनी आत्मा का अनुभव नहीं करेगा तब तक वो अज्ञानी अप्रतिबुद्ध रहेगा। तो फिर प्रश्न हुआ था कि वो कितने समय तक, कब तक अप्रतिबुद्ध अज्ञानी रहेगा? तो उसके उत्तर रूप उन्नीसवीं गाथा थी। दो मिनट में रिवीजन कर लेते हैं और छब्बीस गाथा में आ जाते हैं। मतलब वहाँ कहा जब तक इस आत्मा की ज्ञानावरण आदि द्रव्य कर्म, मोह राग द्वेष आदि भाव कर्म और शरीर आदि नो कर्म में यह मैं हूँ और मुझ में यह कर्म नो कर्म है, ऐसी बुद्धि बनी हुई है। जब तक ऐसी बुद्धि बनी रहती है तब तक वह आत्मा अप्रतिबुद्ध अज्ञानी है। ऐसा उन्नीस की गाथा के प्रश्न के रूप, उत्तर के रूप में ही है जवाब उनको दिया। मतलब उसको समझाया था कि जैसे पुद्गल है, ये जड़ पुद्गल है, उसमें स्पर्श रस गंध वर्ण का अनुभव होता है। वैसे किसी को शरीर और आत्मा में एक पने का अनुभव होता है, एक पने भासित होता है, तब तक वो अज्ञानी है। तो वहाँ एक और दृष्टांत दिया कि जैसे दर्पण में अग्नि की ज्वाला दिखाई देती है, वहाँ यह ज्ञात होता है कि ज्वाला तो अग्नि में ही है, वह दर्पण में प्रविष्ट नहीं है, और जो दर्पण में दिखाई दे रही है वह तो दर्पण की स्वच्छता ही है। इसी प्रकार ये कर्म नो कर्म अपने आत्मा में प्रविष्ट नहीं है, आत्मा की ज्ञान स्वच्छता ही ऐसी है कि जिसमें वो ज्ञेय का प्रतिबिंब दिखाई देता है। तो इस प्रकार देखे तो कर्म और नो कर्म जो है वो ज्ञेय है, इसीलिए वे प्रतिभासित होते हैं। फिर बहुत अच्छी बात अंत में कही थी उन्नीसवीं गाथा में कि जब ऐसा वेद ज्ञान रूप अनुभव आत्मा को या तो स्वयं होता है या तो गुरु के उपदेश से होता है, तब वो प्रतिबुद्ध होता है। तो इतनी बात उन्नीसवीं गाथा में बताई थी। फिर आगे ये बात आई, एक दूसरा प्रश्न आया था कि उन्नीस गाथा के बाद में कि ये आत्मा अप्रतिबुद्ध है, ऐसी पहचान कैसे होती है? तो उनका कुछ चिन्ह लक्षण बताओ। तो उसके उत्तर रूप गाथा बताई थी। उसमें उत्तर में तीन गाथा थी, बीस, इक्कीस, बाईस। वहाँ अप्रतिबुद्ध की पहचान क्या है वो बात पे फोकस किया था कि जो पुरुष अपने से अन्य जो परद्रव्य है, और परद्रव्य में उन्होंने परद्रव्य के प्रकार बताए कि सचित बोला, स्त्री पुत्र आदि को सचित बोला, धन धान्य आदि को अचित बोला और ग्राम नगर आदि को मिश्र बोला। उन्हें यह समझता है कि मैं यह हूँ, यह द्रव्य मुझ स्वरूप है, मैं इसका हूँ, यह मेरा है, यह मेरा पहले था, इसका मैं भी पहले था, यह मेरा भविष्य में होगा, मैं भी उसका भविष्य में होऊंगा। ऐसा तीन काल संबंधी झूठा आत्मपने का विकल्प वो परद्रव्य में करता है, वह मूढ़ है, मोही है, अज्ञानी है। तो ये अज्ञानी का लक्षण बताया। साथ में ज्ञानी की, की बात बताई थी कि जो पुरुष परमार्थ वस्तु स्वरूप को जानता हुआ वैसा झूठा विकल्प नहीं करता है, वह मूढ़ नहीं है, वह ज्ञानी है। तो ऐसी बात बीस, इक्कीस, बाईस गाथा में बताई थी। फिर थोड़ा आगे चलते हैं उससे, तो उसको शॉर्ट में ऐसा बोला कि जो परद्रव्य में आत्मपने का विकल्प करता है वह अज्ञानी है, और जो अपने आत्मा को ही अपना मानता है वह ज्ञानी है। ऐसा कह के वो गाथा का समापन किया था। फिर मतलब वहाँ ये समझाना चा-, चाहते हैं अभी आगे कि आत्मा को परद्रव्य के साथ किसी समय एकता का भाव प्राप्त होता नहीं है, वो समझाने के लिए, और वो उनको परद्रव्य से एक पने का जो मोह है अनादि से चल रहा है वो छुड़ाने के लिए उन्होंने ऐसी बात कही थी कि अनादि काल से परद्रव्य के प्रति लगा हुआ जो मोह है उसका भेद ज्ञान वो बताना चाहते हैं और प्रेरणा भी देने चाहते हैं कि आप परद्रव्य में एकत्व रूप मोह को अब छोड़ दो और ज्ञान का आस्वादन करो, क्योंकि मोह वृथा है, झूठा है और दुख का कारण है। तो ये उन्होंने कहते हुए तेईस, चौबीस और पच्चीस गाथा में अप्रतिबुद्ध अज्ञानी को समझाने के लिए प्रयत्न किया उन्होंने। तो उन्होंने वो तीन गाथा में ये समझाया था कि जिसकी मति अज्ञान से मोहित हुई है और जो मोह राग द्वेष आदि अनेक भावों से युक्त है, ऐसा जीव कहता है कि यह शरीर आदि बद्ध, धन धान्य आदि अबद्ध पुद्गल द्रव्य मेरा है। मतलब जिसकी मति अज्ञान से मोहित है वही जीव परद्रव्य को मेरा कहता है। तो आचार्य देव उसको समझाने के लिए प्रयत्न करते हैं कि सर्वज्ञ भगवान ने अपने ज्ञान द्वारा तो देखा है कि ये जीव द्रव्य है वो तो सदा उपयोग लक्षण वाला है, वो पुद्गल कैसे हो सकता है। कि तू ऐसा कहता है कि यह पुद्गल द्रव्य मेरा है, क्योंकि भगवान ने तेरे आत्मा को तो सदा ज्ञान दर्शन स्वरूप उपयोग स्वरूप देखा है और पुद्गल तो जड़ अचेतन है, तो तू जड़ अचेतन मेरा है ऐसा क्यों कह रहा है। और वो कहते हैं यदि जीव द्रव्य पुद्गल रूप हो जावे और पुद्गल द्रव्य जीवत्व को प्राप्त हो जावे तो तू भले कहे कि यह पुद्गल द्रव्य मेरा है, किंतु ऐसा कभी हुआ नहीं है, अब भूतकाल में नहीं हुआ, अभी भी ऐसा नहीं है, भविष्य में कभी ऐसा होने वाला नहीं है। फिर आचार्य भगवान थोड़ी कड़क भाषा में कहते हैं, ऐसे प्रतिबुद्ध को कड़क भाषा में समझा रहे हैं कि हे दुरात्मन, आत्मघात करने वाले, जैसे परम अविवेक पूर्वक खाने वाले हाथी आदि पशु सुंदर आहार को तृण सहित खा जाते हैं, इसी प्रकार खाने के स्वभाव को तू छोड़ छोड़, क्योंकि सर्वज्ञ भगवान ने सर्वज्ञ भगवान ने कहा है कि जो नित्य उपयोग स्वरूप जीव द्रव्य है वो पुद्गल रूप कभी हुआ नहीं है, तो फिर तू क्यों ऐसा अनुभव करता है कि यह पुद्गल द्रव्य मेरा है? क्योंकि कभी भी किसी प्रकार से जीव द्रव्य पुद्गल रूप हुआ नहीं है। अगर जीव द्रव्य पुद्गल रूप हो जावे और पुद्गल द्रव्य जीव रूप हो जावे, जैसे नमक का पानी होता है और पानी का नमक होता है, समुद्र के पानी की बात है, उसके भ्रांति ऐसा अगर जीव पुद्गल हो जाता और पुद्गल जीव होता था और तू कहता यह पुद्गल मेरा है, तो तो वो बात ठीक है, किंतु ऐसा तो किसी प्रकार से होता नहीं है। ऐसा कह के उनको शॉर्ट समझाते हैं कि अज्ञानी जीव जो पुद्गल द्रव्य को अपना मान रहा है, उसको उपदेश देकर सावधान करते हैं कि जड़ और चेतन द्रव्य दोनों सर्वथा भिन्न भिन्न है, कभी भी किसी भी प्रकार से एक रूप नहीं होते हैं, ऐसा सर्वज्ञ भगवान ने देखा है। इसीलिए हे अज्ञानी, तू परद्रव्य को एक रूप मानना छोड़ दे, व्यर्थ की मान्यता को बस कर। ऐसा तेईस, चौबीस और पच्चीस गाथा में समझाया था, वो बात अपनी चली थी। अभी क्या करते हैं, इतना समझाने के बावजूद भी ये जीव अपनी मान्यता को पकड़ा हुआ है, अपनी मान्यता छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। तो आचार्य भगवान एक और प्रयत्न करते हैं और बहुत कोमल संबोधन से उनको कहते हैं कि भाई, तू किसी प्रकार महाकट से अथवा मरकर भी तत्वों का कौतूहली होकर इस शरीर आदि मूल द्रव्य का दो घड़ी पड़ोसी होकर तू आत्मा का अनुभव कर ले कि जिससे अपनी आत्मा का जो विलास रूप है सर्व परद्रव्य से भिन्न देखकर तू इस शरीर आदि मूर्ति पुद्गल द्रव्यों के साथ एकत्व का मोह को तू छोड़ सकेगा। तो किसी भी प्रकार से मरकर भी, कष्ट करके भी तू अपने देह से ममत्व छोड़ के अपनी आत्मा को विलास देख ले, आत्मा का अनुभव कर ले, तो तेरे को अपने आप शरीर और आत्मा भिन्न है ऐसा अनुभव में आएगा। और एक बात बहुत बढ़िया बताई थी वहां भी, यदि यह आत्मा दो घड़ी पुद्गल द्रव्य से भिन्न अपने शुद्ध स्वरूप का अनुभव कर लेता है, उसमें लीन हो जाता है, कितने भी परिसह आदि आने पर डिगता नहीं है, तो जो आत्मा के स्वभाव के घात में निमित्त है, ऐसे ज्ञानावरणी, दर्शनावरणी, मोहनीय और अंतराय, ये जो चार घातिया कर्म है, उसका नाश करके केवल ज्ञान उत्पन्न करके वो मोक्ष को प्राप्त हो जाता है। जो आत्म अनुभव की ऐसी महिमा है, आत्म अनुभव में लीन स्थिर दो घड़ी होने से जब मोक्ष मिलता है, तो फिर इनिशियली स्टेज पे मिथ्यात्व का अज्ञान का अभाव करके सम्यक दर्शन सम्यक ज्ञान प्राप्त होना तो बहुत सुगम है। इसके लिए श्री गुरु अज्ञानी को इस अलग-अलग प्रकार से समझाने की कोशिश करते हैं, प्रयत्न करते हैं।
लेकिन ये ऐसा अज्ञानी है, ऐसा मतलब गाढ़ा अज्ञान है, जाड़े रस्से जैसा अज्ञानी है कि वो अपनी बात पे अड़ा हुआ है। तो अभी अपनी आज से 26 गाथा शुरू होएगी। तो उसमें क्या होता है कि इतना समझाने के बावजूद भी यह अज्ञानी जीव अपनी बात पे अक्कड़ है और वो तो यही दलील अभी भी रख रहा है कि शरीर और आत्मा दोनों एक ही है और दोनों को एक मान रहा है और अपनी तरफ से वो तो वही पक्ष रखता है कि मैं तो यही समझता हूँ, यही मानता हूँ कि शरीर और आत्मा एक ही है। तो वो किस तरह से कुनकुन आचार्य देव ने अज्ञानी की तरफ से गाथा रखी है 26 नंबर की, उसको अपने पढ़ेंगे। हिंदी ग्रंथ में 61 नंबर का पेज है, वहाँ गाथा है, हिंदी गाथा अपने पढ़ते हैं। वहाँ ऊपर हेडिंग में लिखा है, अब अप्रतिबुद्ध जीव कहता है, उसकी गाथा कहते कहता है मतलब अपना पक्ष वो रजू करता है। जो जीव होय न देह तो आचार्य वा तीर्थेश की मिथ्या बने स्तव ना सभी सो एकता जीव देह की। मतलब अप्रतिबुद्ध जीव क्या कहता है, वो तो यही मान रहा है कि जीव और आत्मा, शरीर और आत्मा एक ही है। तो वो दलील ऐसी करता है कि यदि जीव शरीर नहीं है तो तीर्थंकर आचार्यों की जो स्तुति की गई है वो तो सब शरीर के माध्यम से की गई है, तो वो सब उनकी की गई हुई स्तुति सब मिथ्या होती है। इसीलिए हम तो यही समझते हैं कि जो आत्मा है वह देह ही है। ऐसा ये ये अज्ञानी का एक पक्ष रखा है। लेकिन जगत में जिसको आत्मा का, आत्मा को नहीं पहचानता है वो सबकी यही दलील रहती है कि शरीर और आत्मा दोनों एक ही है। तो उन्होंने आचार्य भगवंतों का ही उदाहरण दिया कि जितने भी आचार्य भगवंतों की स्तुति की है, तीर्थंकर भगवंतों की स्तुति की है, वो शरीर के माध्यम से की है, इसीलिए नक्की होता है कि शरीर और आत्मा दोनों एक ही है। वो समझता है कि जो आत्मा है वही पुद्गल द्रव्य स्वरूप यह शरीर है। वो कहता है कि यदि जो ऐसा नहीं होता तो तीर्थंकर और आचार्यों की जो स्तुति की गई है वो सब मिथ्या सिद्ध होगी। तो वो स्तुति का आधार भी देते हैं आगम में से, उन्होंने सब पढ़ा हुआ है अज्ञानी ने। तो वो कहता है कि आचार्य तीर्थंकर वंदनीय है। कैसे वंदनीय है? वो स्तुति का प्रकार बताते हैं। एक स्तुति में आता है कि अपने शरीर की क्रांति से दसों दिशाओं को धोते हैं, निर्मल करते हैं। एक तो ये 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 पक्ष रखा उसने। दूसरा उन्होंने कहा कि अपने तेज से उत्कृष्ट तेज वाले सूर्य आदि के तेज को ढक देते हैं। ये सब शरीर की तरफ से दलील कर रहा है कि शरीर और आत्मा को एक मान रहे हैं। तीसरी बात उन्होंने बताई कि अपने रूप से, यानी शरीर के रूप से लोगों के मन को हर लेते हैं, ऐसे तीर्थंकर भगवान होते हैं, ऐसे आचार्य भगवान होते हैं। और फिर उन, उन्होंने कहा, अज्ञानी की दलील है कि वो दिव्य ध्वनि से भव्यों के कानों में साक्षात सुखामृत बरसाते हैं और वे एक हजार आठ लक्षणों के धारक है, उनके शरीर में शुभ चिन्ह होते हैं। तो ये सब तो शरीर का वर्णन है। तो शरीर के माध्यम से तीर्थंकर भगवान की स्तुति की है, इसीलिए हम तो यही समझते हैं कि शरीर और आत्मा एक है। अगर आप एक नहीं मानोगे तो इत्यादि रूप से जो तीर्थंकर की, आचार्यों की जो स्तुति की गई है, की गई है, वो सब मिथ्या सिद्ध होती है। इसीलिए देखो अभी बहुत जोरपूर्वक अज्ञानी कहता है, इसीलिए हमारा तो यही एकांत निश्चय है कि जो आत्मा है वही शरीर है, पुद्गल द्रव्य है। इस प्रकार अप्रतिबुद्ध ने अपना पक्ष, अपनी मान्यता का पक्ष रखा। तो आचार्य के सामने पक्ष रखा। समझो कोर्ट में वाद विवाद चल रहा है, ऐसी बात समझ लो कि अज्ञानी ने अपनी तरफ से ऐसा पक्ष रखा, तो आचार्य भगवान सामने समाधान करने के लिए अपना पक्ष रखते हैं। आचार्य भगवान कहते हैं, मतलब सत्ताईस गाथा में प्रवेश कराते हैं, छब्बीस में से छब्बीसवीं गाथा में तो अज्ञानी का पक्ष था, सत्ताईसवीं गाथा में आचार्य भगवान का पक्ष है, वो समझाते हैं। तो आचार्य देव कहते हैं कि ऐसा नहीं है, तू नए विभाग को नहीं जानता, वह नए विभाग कैसे है, ये बात ये गाथा के माध्यम से समझाते हैं। मतलब यहाँ आचार्य भगवान ये कहना चाहते हैं कि तेरे को नयों का ज्ञान नहीं है, हम शरीर के माध्यम से आत्मा की स्तुति करते हैं तो एक व्यवहार नहीं ऐसा है, वो शरीर और आत्मा को एक कहता है। तो वो क्यों एक कहा उसका भी आगे कारण देंगे। व्यवहार से शरीर आत्मा को एक क्यों कहा उसके भी तीन कारण आगे देंगे।
तो यहाँ वो नए विभाग से उत्तर देते हैं। तो वो सत्ताईस गाथा में इस प्रकार से आचार्य भगवान ने गाथा लिखी कुनकुन आचार्य देव ने कि जीव देह दोनों एक है, यह वचन है व्यवहार का। निश्चय विषय तो जीव देह कदापि एक पदार्थ ना। ऐसी गाथा आज से 2000 साल पहले ये प्रश्न के उत्तर के रूप में कुनकुन आचार्य देव ने लिखी। कुनकुन आचार्य देव जवाब देते हैं शिष्य को कि व्यवहार नहीं तो यह कहता है कि जीव और शरीर एक ही है, तो वो कहता है वो व्यवहार है, किंतु निश्चय नहीं के अभिप्राय से जीव और शरीर कभी भी एक पदार्थ नहीं हो सकते। तो इसको और दृष्टांत देके आचार्य भगवान समझाते हैं कि शरीर और आत्मा को व्यवहार से एक क्यों कहा। तो दृष्टांत में ऐसा कहा जाता है कि जैसे लोक में सोने और चांदी को गलाकर एक कर देने से एक पिंड का व्यवहार होता है। उसको सोने का गोला भी कहो, चांदी का, उसको सोने को चांदी के साथ में गला के एक पिंड रूप उसका व्यवहार होता है। तो जब दोनों साथ में गलते एक पिंड बन जाता है तो एक पिंड का व्यवहार होता है। इसी प्रकार आत्मा और शरीर परस्पर एक क्षेत्र में रहने की अवस्था होने से शरीर और आत्मा में एक पने का व्यवहार होता है। यो व्यवहार मात्र से ही आत्मा और शरीर का एक पना है, परंतु निश्चय से एक पना नहीं है, क्योंकि जो वो पिंड है सोने और चांदी का, उसमें निश्चय से देखा जाए तो जैसे पीलापन आदि और सफेदी आदि जिनका स्वभाव है, ऐसे मतलब पीलापन है वो सोना है एक पिंड में, और सफेदपना है वो चांदी है, वो दोनों अत्यंत भिन्न भिन्न होने से उसमें एक पदार्थ पने की असिद्धि है। इसके लिए व्यवहार से एक पना कहा था, एकत्व कहा था, लेकिन दोनों अपने अपने गुण धर्मों से अलग है। वो एक पिंड है, उसमें पीला है वो तो सोना है और सफेदी है वो चांदी है, तो दोनों अत्यंत भिन्न है। इसके लिए एक पदार्थ पने की उसमें असिद्धि होती है, इसीलिए अनेकत्व ही है। इसी प्रकार जीव और शरीर की बात करें, आत्मा और शरीर की बात करें, तो जो उपयोग स्वरूप है, ज्ञान दर्शन स्वरूप है, जिसका स्वभाव है वो तो आत्मा है, और अनुपयोग यानी ज्ञान दर्शन से रहित जो जड़ अचेतन है वो शरीर है। ऐसी शरीर और आत्मा में भिन्नता होने से उनमें एक पदार्थ पने की असिद्धि है, इसीलिए अनेकत्व ही है, ऐसा यह प्रगट नई विभाग है। तो व्यवहार से भले शरीर और आत्मा को एक कहा जाता है, लेकिन निश्चय से देखे तो शरीर और आत्मा कभी एक नहीं हो सकता है। इसीलिए व्यवहार नहीं से शरीर के स्तवन से आत्मा का स्तवन होता है। तो व्यवहार से शरीर और आत्मा को एक कहा, तो शरीर का स्तवन किया तो वो आत्मा का स्तवन कहा, ऐसा व्यवहार से माना जाता है। लेकिन निश्चय से शरीर का स्तवन करने से कभी आत्मा का स्तवन होता नहीं है। लेकिन दोनों एक क्षेत्र में एक साथ रहे हुए हैं, तो दोनों में एक पने का व्यवहार है, दोनों को एक पिंड कहा जाता है। तो फिर शरीर का, शरीर का स्तवन करके स्तुति करके आत्मा की स्तुति की, ऐसा व्यवहार कहा जाता है। तो देखो इसमें दो नहीं की बात आई, व्यवहार नहीं और निश्चय नहीं। तो व्यवहार नहीं से देखा जाए, कहा जाए तो आत्मा और शरीर को एक कह सकते हो, और व्यवहार नहीं दोनों को एक कहता है, और निश्चय नहीं ये दोनों को भिन्न कहता है। तो व्यवहार नहीं दोनों को एक कहता है, इसीलिए व्यवहार नहीं से शरीर का स्तवन करने से आत्मा का स्तवन माना जाता है, पर लेकिन वो व्यवहार से, निश्चय से ऐसा कभी होता नहीं है। तो यही बात व्यवहार से शरीर का स्तवन करके स्तुति करके आत्मा की स्तुति की, ऐसा कहा जाता है, ऐसा माना जाता है। उसके सपोर्ट में 28 नंबर की गाथा आचार्य भगवान कह सकते हैं। तो देखो ये 27 नंबर तक तो ऐसे दलील हुई, उत्तर हुआ, एक दलील हुई और एक उत्तर हुआ। अभी क्या है, ये कहाँ ले जा रहे 28, 29, 30 गाथा कि आगे 31, 32, 33 गाथा आने वाली है। एक स्तुति अभी हो गई, व्यवहार स्तुति हो गई, वो व्यवहार में शरीर के माध्यम से आत्मा की स्तुति की, तो वो व्यवहार का नाम है असद्भुत व्यवहार। असद्भुत व्यवहार मतलब जिसकी सत्ता आत्मा में नहीं है उसकी सत्ता आत्मा के साथ कहना वो असद्भुत। असद्भुत, अ यानी नहीं, सद यानी सत्ता, भूत यानी होना, जिसकी सत्ता नहीं है फिर भी उसकी सत्ता आत्मा ने बताना, वो असद्भुत व्यवहार नहीं की स्तुति है।
अभी एक स्तुति और आएगी इकतीस गाथा के पहले, वह भी व्यवहार स्तुति आएगी, लेकिन वो सद्भूत व्यवहार की स्तुति आएगी। तो उसमें दो काम होएँगे, व्यवहार से तो स्तुति करेंगे ही, लेकिन जो असद्भुत व्यवहार से स्तुति की थी उनका निषेध करेंगे, क्योंकि शरीर के माध्यम से आत्मा की स्तुति करने से तो आत्मा की स्तुति अभी ऐसा कहेंगे निश्चय से नहीं होएगी। निश्चय से तो आत्मा के गुणों के माध्यम से जो स्तुति की जाती है वही आत्मा की स्तुति है। ऐसा एक व्यवहार दूसरा खड़ा किया, उसको बोलते हैं सद्भुत व्यवहार। तो जब सद्भुत व्यवहार खड़ा होता है तो असद्भुत व्यवहार का निषेध हो जाता है। और फिर सद्भुत व्यवहार है उसका निषेध करने के लिए आगे इकतीस गाथा, बत्तीस गाथा और तैतीस गाथा तीनों में निश्चय स्तुति का वर्णन करेंगे। ये अभी आएगा वर्णन, वो व्यवहार स्तुति का ही आएगा, लेकिन सद्भुत व्यवहार आएगा। उसमें सद्भुत व्यवहार खड़ा होने से असद्भुत व्यवहार का निषेध हो जाता है। और फिर निश्चय जब आएगा तो सद्भुत व्यवहार का भी निषेध आएगा। तो मूल जो बात है, जो मोक्ष मार्ग प्रकट कराने की बात है, वो इकतीस, बत्तीस और तैतीस वो तीन गाथा में पूरा मोक्ष मार्ग दिया है और आगे मोक्ष फल दिया है। तो असली विषय जो है अपने जीवन में उतारने लायक, तो ये ज्ञान कराते हैं कि शरीर के माध्यम से आत्मा की स्तुति होती है, तो शरीर वो आत्मा की स्तुति कही जाती है। फिर आत्मा के गुणों के माध्यम से स्तुति है, उसको भी आत्मा की स्तुति कही जाती है। लेकिन असली आत्मा की स्तुति कोई अलग प्रकार से है, वो किस प्रकार से स्तुति होएगी, जहाँ जिस स्तुति से पहले मोक्ष मार्ग शुरू होएगा, फिर दूसरी स्तुति करेंगे निश्चय स्तुति, उसमें मोक्ष मार्ग में आगे बढ़ेंगे, और जब तीसरी स्तुति आएगी उसमें मोक्ष मार्ग की पूर्णता होएगी और उसके फलस्वरूप मोक्ष की प्राप्ति होएगी। तो इकतीस, बत्तीस, तैतीस गाथा की ये पूर्व भूमिका चल रही है, ऐसा अपने समझ सकते हैं। तो अभी तक तो ये नक्की किया कि एक असद्भुत व्यवहार नहीं से आचार्य भगवान ने बात की कि आप शरीर और आत्मा को एक पिंड होने से एक कह सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन निश्चय से देखे जाओ तो एक उपयोग स्वरूप है और एक अनुपयोग स्वरूप है, तो दोनों भिन्न भिन्न है, इसलिए दोनों कभी एक नहीं हो सकते। तो यहाँ कह रहे हैं कि आप व्यवहार से भले शरीर का स्तवन करने से आत्मा का स्तवन मानो, मान जा, माना जाता है, ऐसा कह के वो अट्ठाईसवीं गाथा कह रहे हैं। असद्भुत व्यवहार की बात यहाँ बता रहे हैं कि अट्ठाईस गाथा पढ़ रहा हूं मैं। जीव से जुदा पुद्गलमयी इस देह की स्तवना करी, माने मुनि जो केवली वंदन हुआ स्तवना थी। मतलब जीव से जुदा पुद्गलमयी जो देह है उनके स्तुति स्तवन करते हैं मुनि भगवंतो ज्ञानी पुरुष, और ये मान लेते हैं कि हमने केवली भगवान की स्तुति, केवली भगवान का वंदन किया। तो क्या कहते हैं कि उसी बात को थोड़ा अर्थ समझते हैं कि जीव से भिन्न इस पुद्गलमयी देह की स्तुति करके साधु पुरुष ऐसा मानते हैं कि मैंने केवली भगवान की स्तुति की है और केवली भगवान की वंदना की है। क्यों ऐसा कहते हैं? तो वही दृष्टांत था कि सोना और चांदी को गलाने से एक पिंड हो जाता है। तो वह कहते हैं कि जैसे चांदी से मिला हुआ सोने का पिंड होता है, उसमें परमार्थ से सफेदी जो है वो सोने का स्वभाव नहीं है, फिर भी चांदी का जो श्वेत गुण है उसके नाम से सोने का नाम श्वेत स्वर्ण कहा जाता है, श्वेत स्वर्ण कहा जाता है। लेकिन जो श्वेतपना है वो तो चांदी का है, लेकिन जब चांदी मिली हुई है तो वो जो गड्ढा है, मतलब जो गट्ठा बना है, उसको श्वेत स्वर्ण पण कहा जाता है। फिर भी वो सफेदीपना वो सोने का स्वभाव नहीं है, यह तो व्यवहार मात्र से ही कहा जाता है। इसी प्रकार परमार्थ से जो तीर्थंकर भगवान के शरीर का वर्ण होता है, शुक्ल रक्त वगैरह वर्ण होता है, वो केवली पुरुष का स्वभाव न होने पर भी शरीर के गुण जो शुक्ल रक्त इत्यादि है, जो शरीर के रंग होते हैं, उनके स्तवन से तीर्थंकर केवली पुरुष का शुक्ल रक्त तीर्थंकर केवली पुरुष के रूप में स्तवन किया जाता है। वह व्यवहार मात्र से ही किया जाता है, किंतु निश्चय से, निश्चय नहीं से शरीर का स्तवन करने से आत्मा का स्तवन नहीं हो सकता है। तो देखो यहाँ थोड़ा और उसको खोलते हैं कि यहाँ कोई ऐसे प्रश्न करता है कि व्यवहार नहीं तो असत्यार्थ कहा आपने कि निश्चय से ये सत्य नहीं है, तो व्यवहार नहीं को असत्यार्थ कहा, और शरीर जड़ है, तब व्यवहार आश्रित जड़ की स्तुति का क्या फल है? एक तरफ आप कहते हो कि जो व्यवहार से शरीर की स्तुति करके आत्मा की स्तुति मानी जाती है, लेकिन निश्चय से वो बात सही नहीं है, वो गलत है। तो फिर यहाँ शिष्य एक प्रश्न रखता है, तो फिर शरीर के माध्यम से आत्मा की स्तुति आप क्यों करते हो? ऐसा प्रश्न है। प्रश्न बराबर समझना पड़ेगा। पहले कहा अज्ञानी की दलील थी, दो मिनट में रिपीट कर लेते इतनी बात। पहले अज्ञानी ने दलील की कि हम तो शरीर और आत्मा को एक ही मानते हैं, क्योंकि जितनी भी ज्ञानियों ने स्तुति की है वो शरीर के माध्यम से तीर्थंकर भगवान की स्तुति की है। अगर आप शरीर आत्मा को एक नहीं मानोगे तो फिर जितने भी शरीर के माध्यम से तीर्थंकर केवली की स्तुति की वो सब मिथ्या होगी। फिर उन्होंने दृष्टांत के रूप में वो स्तुति भी रखी, शरीर के माध्यम से उनका गुणगान कैसे केवली भगवान का किया वो बात रखी। तो उनको समझाया आचार्य भगवान ने, तू नए विभाग को जानता नहीं है, नए विभाग को नहीं जानता है, इसीलिए तू ऐसी गलत बात रख रहा है। क्यों नए विभाग में शरीर और आत्मा एक क्षेत्र में रहे हुए हैं, इसीलिए शरीर के माध्यम से स्तुति की जाती है और आत्मा की स्तुति हमने कही, ऐसा कहा जाता है। लेकिन निश्चय नहीं से देखा जाए तो शरीर तो जड़ अचेतन है और आत्मा चेतन है, उपयोग स्वरूप है, तो दोनों भिन्न भिन्न है, तो वो एक क्षेत्र में है इसलिए एक पना मान के स्तुति करते हैं, लेकिन उसमें एक पना हो नहीं सकता, वो अनेक अनेकत्व को ही प्राप्त होते हैं। तो फिर यहाँ प्रश्न किया शिष्य ने, जो अभी जहां तक अपने आए हैं, कि यहाँ शिष्य प्रश्न करता है कि आपने व्यवहार नहीं को असत्यार्थ कहा कि व्यवहार से जो बात है सो झूठी है, मतलब व्यवहार से शरीर और आत्मा एक है ऐसा कहा जाता है, लेकिन वो बात तो झूठी है। तो फिर वो पूछता है कि आपने शरीर जो जड़ है तो व्यवहार आश्रित जड़ की स्तुति करेंगे तो उससे क्या लाभ होएगा? आप तो शरीर का गुणगान करते हो तो फिर उससे क्या लाभ होएगा? तो उसका उत्तर में तीन कारण बताया है कि शरीर के माध्यम से तीर्थंकर केवली की स्तुति की, की क्यों की जाती है। उसके उत्तर में तीन बातें आचार्य भगवान कहते हैं। नंबर वन, व्यवहार नहीं, पहले तो वो व्यवहार को असत्यार्थ का है ऐसी बात कही ना, तो पहले तो उसके ऊपर ही प्रहार किया कि व्यवहार नहीं सर्वथा असत्यार्थ नहीं है, कथनचित सत्यार्थ है। वो असत्यार्थ कब कहा जाता है? जब निश्चय नहीं को प्रदान करते हैं तो व्यवहार नहीं को असत्यार्थ कहा जाता है। मतलब कथनचित सत्यार्थपना भी व्यवहार में है। तो क्या सत्यार्थपना है? तो देखो, छद्मस को अपना और पर का आत्मा साक्षात दिखाई नहीं देता है। उसको दिखाई देता है तो अपना भी शरीर दिखाई देता है और सामने केवली भगवान बैठे हो समोसर में उनका भी शरीर ही दिखाई देता है। एक बात, अभी शरीर में उनकी जो शरीर की शांत मुद्रा है, वो शांत मुद्रा को देखकर अपने को भी शांत भाव हो जाते हैं। भगवान का जो शरीर दिखता है समोसरण में जब भगवान विराजमान होते हैं तो वहाँ भगवान की आत्मा को अपने को दिखती नहीं है, भगवान का शरीर दिखता है और शरीर की मुद्रा भी शांत होती है। तो जो भगवान का भक्त होता है वो भगवान को देखता है, मतलब भगवान के शरीर को देखता है, मतलब भगवान के शरीर की शांत मुद्रा को देखता है, तो पहले तो अपने भाव भी शांत हो जाता है। बस यही कारण से, यही वजह से ऐसा उपकार समझ के वो शरीर के आश्रय से भी स्तुति करता है कि भगवान की शांत मुद्रा कैसी है, तो वो फिर शरीर का वर्णन करके, भ-, भ-, शरीर का गुणगान करके उसके माध्यम से आत्मा का गुणगान करने लग जाता है। दूसरी बात, वो शांत मुद्रा को देखकर वह निमित्त बनता है और जैसे भगवान अपनी ओर झांक रहे, अपने को देख रहे, ऐसी नासा दृष्टि देखकर उनकी भगवान के भक्त की दृष्टि भी अपने स्वभाव की ओर चली जाती है। तो अंतरंग में वितराग भाव का निश्चय हो जाता है कि भगवान वितराग स्वरूप हो गए तभी इतने शांत रहते हैं। तो वो उनका लक्ष्य, उनका उपयोग अपनी आत्मा में लीन है, तो मैं भी मेरा उपयोग बाहर से हटा के अपनी आत्मा में ले जाऊंगा, अपनी आत्मा में लीन कर दूंगा, तो मुझे भी भगवान जैसा वितराग भाव प्रकट होएगा। तो ऐसे वितराग भाव कैसे होएगा, उसका भगवान को देख के वो निर्णय करता है, निश्चय करता है। तो यह भी भगवान के शरीर को देख के ऐसा निर्णय करता है, तो यह भी एक उपकार है। तो भले भगवान के शरीर को देख के किया, तो भगवान का शरीर तो नहीं है, लेकिन भगवान के साथ में जो शरीर जुड़ा हुआ है, तो ये, ये शरीर का भी एक प्रकार से उपकार होता है। तो इसके लिए वो व्यवहार स्तुति है, उसका निषेध किया जाता है आगे जाके, फिर भी ये इसका फल है। दो फल मिला कि भगवान की शांत मुद्रा देख के अपने परिणाम शांत हो जाते हैं, और भगवान की शांत मुद्रा ये बताते हैं कि भगवान अंदर से उनकी आत्मा वितराग स्वरूप हो गई है, क्योंकि वो अपना उपयोग उन्होंने बाहर से हटा के अपनी आत्मा में लगाया है। तो उनसे ये संदेशा मिलता है, मैं भी अपने उपयोग को बाहर से समेट के अपनी आत्मा में लीन स्थिर कर दूँ, तो मेरू को भी अवश्य भगवान जैसे वितराग भाव की प्राप्ति होगी। तो ऐसा उपकार भगवान के साथ में एक क्षेत्रागार रहे हुए शरीर के माध्यम से होता है। इसके लिए ज्ञानी धर्मात्मा शरीर के माध्यम से तीर्थंकर केवड़ी की स्तुति करते हैं। तो यही बात आगे 29 नंबर की गाथा में कहते हैं।
यही बात को आगे थोड़े ले जाते हैं। इसमें क्या करेंगे, ये व्यवहार को रखेंगे, लेकिन शरीर के माध्यम से जो केवली के गुणगान किए थे तो वो ये बताएंगे निश्चय से तो शरीर के गुणगान करने से आत्मा के गुणगान नहीं होते हैं, लेकिन वो भगवान के केवली के आत्मा के गुणगान करने से उनके गुणगान होंगे। तो वो जो असद्भुत व्यवहार था, शरीर के माध्यम से केवली की स्तुति की थी, उसका निषेध हो जाएगा, और केवली के जो गुण है उनका स्तवन स्तुति करने से उनका स्तुति स्तवन होएगा, ऐसी बात रखते हैं। तो सद्भुत व्यवहार खड़ा होता है यहाँ पे। तो उनतीस नंबर की गाथा है, वो अपने पढ़ रहे हैं। निश्चय विषय नहीं योग्य ये, क्या योग्य नहीं? निश्चय विषय नहीं योग्य ये, क्या योग्य नहीं? अभी ये एक मतलब इसको निश्चय कहा है तो सद्भुत व्यवहार, लेकिन निश्चय क्यों कहा? निश्चय नहीं व्यवहार नहीं का निषेध करता है। तो अभी बताएंगे व्यवहारी, लेकिन वो सद्भुत व्यवहार बताएंगे, उसमें असद्भुत का निषेध होगा। असद्भुत व्यवहार कौन सा था कि शरीर के माध्यम से स्तुति करने से केवड़ी की स्तुति होती है, ऐसा असद्भुत व्यवहार नहीं से कहा जाता है। तो अभी कहते हैं कि निश्चय विषय नहीं योग्य है, निश्चय से देखा जाए तो ये योग्य नहीं है। क्या योग्य नहीं है? कि नहीं देह गुण केवड़ी ही के, शरीर के गुण है वो कभी केवली भगवान के गुण हो सकते नहीं है। तो फिर उनकी स्तुति कैसे होएगी? तो दूसरी लाइन में बताते हैं, जो केवली गुण को स्तवे परमार्थ केवली को वो स्तवे। मतलब शरीर के माध्यम से केवली की स्तुति करते हैं, देव गुण, देव देह के गुण से केवली की स्तुति करते हैं, तो खरेखर देखा जाए, निश्चय से देखा जाए तो वो योग्य नहीं है। आपको केवली भगवान की स्तुति करनी है तो केवली भगवान ने जो गुण प्रकट की है, अनंत दर्शन, अनंत ज्ञान, अनंत सुख, अनंत वीर्य, जो नवलब्धियां प्रकट होती है, क्षायिक सम्यक, सायिक दर्शन, सायिक चारित्र, सायिक दान, सायिक लाभ, सायिक भोग, सायिक उपभोग आदि जो अनंत गुण प्रकट हुए, पूर्ण रूप से अनंत में प्रकट हुए हैं, तो ऐसे गुणों का स्तवन करने से परमार्थ से केवली का स्तवन होएगा, ऐसा उनतीसवीं गाथा में कहा। तो आगे का व्यवहार का निषेध हो गया और ये दूसरा एक व्यवहार खड़ा हो गया। ये व्यवहार क्यों है कि भगवान तो एक अभेद वस्तु है आत्मा, उनमें अनंत गुण से अभेद होने पर भी उनके ज्ञान, दर्शन, सुख, वीर्य आदि जो भेद करके गुणों के माध्यम से स्तुति की बात की, इसके लिए इसको भी व्यवहार कहेंगे। लेकिन यहाँ जिस गुणों के माध्यम से स्तुति करेंगे वो गुण वो आत्मा की सत्ता में है, इसके लिए उनको सद्भुत कहा जाता है। और भेद करके कहा ज्ञान दर्शन चारित्र ऐसे गुण के माध्यम से स्तुति करनी है, तो भेद करके कहा, इसके लिए उसको व्यवहार कहा जाता है। तो यहाँ सद्भूत व्यवहार खड़ा होता है, तो ये व्यवहार स्तुति ही रहेगी। तो वो क्या कहते हैं गाथार्थ उसको समझे तो वह स्तवन निश्चय में योग्य नहीं है। कौन सा स्तवन? जो देह गुण के माध्यम से केवली का स्तवन किया था आगे, वो निश्चय से योग्य नहीं है। उसका कारण भी देते हैं, क्योंकि शरीर के गुण केवली के नहीं होते। जो केवली के गुणों की स्तुति करता है वह परमार्थ से केवली की स्तुति करता है। तो ये बात एक उनतीसवीं गाथा में रखी, तो उसको भी दृष्टांत देके समझाते हैं। जो दृष्टांत चल रहा है वो चांदी का सफेदी पना और सोने का पीला पना, तो वही दृष्टांत सब गाथा में लिया है। यहाँ तक की गाथा में वो क्या कहते हैं, जैसे चांदी का गुण जो सफेद पना है वो सफेदी का सुवर्ण में अभाव है, इसीलिए निश्चय से सफेदी के नाम से सोने का नाम नहीं बनता। सुवर्ण के गुण जो पीलापन आदि है उनके नाम से ही सुवर्ण का नाम होता है। मतलब श्वेत सुवर्ण ऐसा व्यवहार से कहा जाता है क्योंकि साथ में श्वेत चांदी मिली हुई है, लेकिन खरेखर तो वो सफेदी पना सोने में नहीं है। अगर स्वर्ण को नाम देना है तो श्वेत स्वर्ण नहीं, पीला स्वर्ण ऐसा ही कहा जाता है। इस प्रकार से शरीर के गुण, शरीर के जो रंग है, शुक्ल रक्त आदि वो शरीर के है, उनका तीर्थंकर केवली पुरुष में अभाव है। आत्मा में स्पर्श रस गंध वर्ण का सबका अभाव है, तो रंग का अभाव है। इसीलिए निश्चय से शरीर के शुक्ल रक्त आदि गुणों का स्तवन करने से तीर्थंकर केवली पुरुष का आत्मा का स्तवन नहीं होता है। तो फिर कैसे स्तवन करेंगे दूसरे स्टेप में? तो दूसरे स्टेप में कहेंगे अभी शरीर के गुणों को भूल जाओ, अभी तीर्थंकर केवली पुरुष के आत्मा में जो गुणों अभेद रूप से रहे हैं उनका एक एक गुण को आगे उनका स्तवन करके वो तीर्थंकर केवली का स्तवन होता है। तो ऐसे उन्होंने बात रखी। अभी देखो आगे की गाथा आ रही है, तीस नंबर की गाथा। अभी अपने आज के विषय में अंतिम गाथा है, फिर बहुत मार्मिक विषय चलने वाला है, बहुत एकाग्रता से अगले अपने स्वाध्याय में चलेगा और बहुत अगत्य की बात चलेगी, अपने जीवन में बहुत उपयोगी होगी पूरे समय सार को समझने के लिए। अभी ये अंतिम गाथा जो आ रही है, तीसवीं गाथा आज के स्वाध्याय की, उसमें शिष्य एक प्रश्न करता है।
कि आत्मा तो शरीर का अधिष्ठाता है, मतलब आत्मा शरीर का मालिक है, ऐसा कहा है यहाँ। शिष्य का प्रश्न है ना, इसीलिए शरीर के स्तवन करने से आत्मा का स्तवन निश्चय से क्यों युक्त नहीं है? वो तो यही समझता है अभी भी कि शरीर का मालिक आत्मा है, तो भी शरीर का स्तवन करने से आत्मा का स्तवन क्यों नहीं हो सकता? ये दोबारा उसकी बात वही की वही चालू है, उनका जो बात पहले से उनका पक्ष है वही पक्ष चालू है। वो यही कहता है कि शरीर का मालिक अधिष्ठाता तो आत्मा है, तो फिर शरीर का स्तवन करने से आत्मा का स्तवन क्यों नहीं हो सकता? तो उसके उत्तर रूप दृष्टांत सहित ये आचार्य भगवान तीस नंबर की गाथा कर, कहते हैं, उसमें दृष्टांत से समझाया जाता है। मैं गाथा पढ़ रहा हूँ कुंदकुंद आचार्य देव की हिंदी में। रे ग्राम वर्णन करने से भूपाल वर्णन हो न ज्यो, मतलब नगरी का वर्णन करने से वो नगरी का जो मालिक राजा है उसका वर्णन नहीं हो सकता है। क्यों? उसी तरह देह गुण के स्तवन से नहीं केवली गुण स्तवन हो। मतलब क्या कहते हैं, ये गाथा का अर्थ क्या होता है कि जैसे नगर का वर्णन करने पर भी राजा का वर्णन नहीं किया जाता। आप नगर का कितना भी वर्णन करो, वो नगर का मालिक राजा है, लेकिन नगर ना, नगर का कितना भी वर्णन करने पर वो राजा का वर्णन नहीं कहा जाएगा, वो नगर का वर्णन कहा जाएगा। इसी प्रकार शरीर के गुण का स्तवन करने पर केवली के गुणों का स्तवन कभी नहीं हो सकता। उसके लिए आचार्य भगवान और आगे कहते हैं कि नगर का वर्णन की बात आई तो नगर का वर्णन किस प्रकार करेगा कोई, तो ये बात बता रहे हैं कि उनको समझा रहे हैं कि आप नगर का अभी जो बता रहे हैं इस प्रकार से कैसा भी वर्णन कर लो, लेकिन उसमें राजा का वर्णन नहीं हुआ, राजा की पहचान नहीं हो सकती। तो उसको समझाने के लिए आचार्य भगवान कह रहे हैं कि यह नगर ऐसा है कि जिसने कोट के द्वारा आकाश को ग्रासित कर दिया है। मतलब बड़े-बड़े ऊंचे कोट है, उसमें दीवार वगैरह, उनकी बाउंड्री वगैरह है, और अर्थात उसको ऐसा कहते हैं कि उसका कोट बहुत ऊंचा है। दूसरी बात नगर का वर्णन में, बगीचों की पंक्तियों से जिसने भूमि तल को निगल लिया है, अर्थात इसको इस तरह से कह सकते हैं कि चारे, चारों ओर बगीचों से पृथ्वी ढक गई है।
ये सब नगर का वर्णन चल रहा है। और तीसरी बात करते हैं कि कोट के चारों ओर खाई के घेरे से मानो पाताल को पी रहा है, अथवा वो जो कोट बनाया है मतलब बाउंड्री की है, वहाँ खाई रहती है उंडी, और वो खाई इतनी उंडी है जैसे वो पाताल को छू रही है, पाताल को पी रही है। इस प्रकार नगर का वर्णन करने पर भी इससे राजा का वर्णन नहीं होता, क्योंकि क्योंकि देखो फिर एक बात रखी, यद्यपि राजा उसका अधिष्ठाता है तथापि वह राजा कोट बाग खाई आदि वाला नहीं है। इस प्रकार तो मतलब इसमें ये हुआ कि नगर का वर्णन करने से राजा का वर्णन नहीं हुआ, क्योंकि नगर में जो कोट बाग खाई की बात की ऐसा राजा नहीं है। इसी प्रकार यहाँ समझाते हैं कि शरीर का स्तवन करने पर तीर्थंकर का स्तवन नहीं होता। तो इसके लिए आचार्य भगवान और समझाते हैं, जैसे वहाँ नगरी का वर्णन किया था ना, तो अभी शरीर का वर्णन करेंगे कि नगर का वर्णन किया ऐसा राजा नहीं है, तो नगर का वर्णन करने से राजा का वर्णन नहीं हुआ, भले उसका मालिक है। इसी प्रकार शरीर का अधिष्ठाता भले आत्मा है, मतलब आत्मा के साथ में संयोग में यही शरीर है, तो उसको उसका अधिष्ठाता कहा है। फिर भी शरीर का वर्णन करोगे, वो वर्णन शरीर का है, वो आत्मा का नहीं है। तो अभी जहाँ नगर का वर्णन था, यहाँ शरीर का वर्णन करते हैं आचार्य भगवान के जिनेंद्र का रूप यानी बाहर से उत्कृष्टतया जयवंत वर्तता है, जिसमें सभी अंग, मतलब ये शरीर का वर्णन चल रहा है, जो तीर्थंकर के संयोग में देह है, शरीर है, उसका वर्णन चलता है कि उनका रूप उत्कृष्टतया जयवंत वर्तता है। दूसरी बात, जिसमें सभी अंग सदा अविकार और सुस्थित है। तीसरी बात, जिसमें जन्म से ही अपूर्व और स्वाभाविक लावण्य है जो सर्वप्रिय है। और आगे की बात, जो समुद्र की भांति क्षोभ रहित है, चलाचल नहीं है। ये शरीर का वर्णन किया। इस प्रकार शरीर का स्तवन करने पर भी उससे तीर्थंकर केवली पुरुष का स्तवन नहीं होता, क्योंकि यद्यपि तीर्थंकर केवली पुरुष के शरीर का अधिष्ठातृत्व है, तथापि जो शरीर का वर्णन किया, सुस्थित, सर्वागता, लावण्य आदि आत्मा के गुण नहीं है, इसीलिए तीर्थंकर केवली पुरुष के उन गुणों का उनमें अभाव है। तो ये भी सब इसी स्तुति की है। तो अभी क्या है कि अब यहाँ तक तीस गाथा चली, अभी बहुत समझो समयसार ग्रंथ के पहले पूर्वरंग अधिकार की जो सबसे मतलब क्रीम गाथा है वो गाथा इकतीस बत्तीस तैतीस आएगी। उसमें अनादि का मिथ्यात्व का अभाव कैसे होता होता है और सम्यक्त्व कैसे प्रकट होता है, तो सम्यक्त्व के मतलब सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र कैसे प्रकट होएगा, इसकी मतलब बुद्धि होके पूर्णता कैसे होएगी, वो मोक्ष मार्ग की पूर्णता में फिर उसके फलस्वरूप मोक्ष कैसे होगा, उसकी बहुत सुंदर चर्चा आगे तीन गाथा में आने वाली है। तो वहाँ उसको स्तुति के माध्यम से ही कहा है कि जब तीर्थंकर केवली की बात चल रही है, शरीर के माध्यम से चली, फिर उनके गुणों के माध्यम से चली, तो अभी कहते हैं कि भाई तीर्थंकर केवली की स्तुति शरीर के माध्यम से की, उसको भी आपने असद्भुत व्यवहार किया, उनके गुणों के माध्यम से की, गुण भेद के माध्यम से, उसको भी आपने सद्भुत व्यवहार कहा। तो दोनों व्यवहार है, तो फिर निश्चय स्तुति तीर्थंकर केवली की कौन सी है? तो ये प्रश्न अभी होता है। मतलब तो यहाँ पे इकतीस गाथा शुरू करने से पहले कहते हैं कि अब तीर्थंकर केवली की निश्चय स्तुति कहते हैं, और वो किस प्रकार होएगी तीर्थंकर केवली की निश्चय स्तुति? तो एक मंत्र है समझो याद रखने जैसा, उसको समझेंगे उसके शब्द के भाव भाषण को। वो मंत्र ये है कि पहले ज्ञेय ज्ञायक के संकर दोष का परिहार करके स्तुति कहते हैं। तो जब ज्ञेय ज्ञायक संकर दोष का परिहार हुआ तब तीर्थंकर केवली की निश्चय स्तुति हुई। मतलब आत्मा की स्तुति को तीर्थंकर केवली की स्तुति कही जाती है। वो सब बातें जो इसमें गर्भित है, बहुत गंभीर गाथा है, तो उसको अपने अगले सेशन में समझेंगे। तो यह अपने विराम लेते हैं, पाँच मिनट में कुछ आगे की सूचना वगैरह होए, कुछ भी चर्चा वगैरह होए, इसके लिए पाँच मिनट अपने छोड़ रहे हैं इसमें। हाँ जी भंडारी साहब,
तो जो अ, निश्चय नय से तो अगली बार आप बताएँगे सब।
आवाज नहीं आ रही है।
आप अगली गाथा में निश्चय नय से बताएँगे, ऐसा ऐसा आपने कहा। आवाज नहीं आ रही है? हेलो, पूर्वी, सुनाई दे रहा है?
यस सर हाँ हाँ सर बोलिए।
हाँ, कोई प्रश्न हो तो ले लीजिए सर।
हेलो,
सर रिकॉर्डिंग स्टॉप करना है।
हाँ अभी आई आवाज मेरे को।